हेलो फ्रेंड्स, suma's kitchen में आप सबका स्वागत है। ठंडी के टाइम में चाय के साथ पकौड़ी खाने का सबको बहुत मन करता है, इसलिए आज मैं आपके लिए super crispy gobi pakoda recipe लेके आई हूँ। बहुत लोग को क्रिस्पी चटपटा खाने का बहुत मन करता है, इसलिए सब बाहर ही खरीद के खाते हैं। बिल्कुल आपको रोड साइड मिलने वाली चटपटी और क्रिस्पी पकौड़ी रेसिपी आज मैं आपको दिखाने वाली हूँ। अगर आप एक बार इस तरह बना के खाओगे तो बाहर खाना छोड़ दोगे, इतना टेस्टी लगेगा। चलिए लेट किस लिए, जल्दी से जल्दी देखते हैं supercrispy gobi pakoda कैसे बनाना है। गोभी को आप इस तरह हाथ से ही छोटा-छोटा पीसेस तोड़ के रख दीजिए। अगर गोभी थोड़ा मोटा हो आप चाकू से मीडियम साइज कट करके रख दीजिए। इस पकौड़ी के लिए गोभी थोड़ा बड़ा साइज होना है, ज़्यादा छोटा नहीं करना है। इसमें थोड़ा नमक और गर्म पानी डाल के पाँच मिनट रख दीजिए। जब भी गोभी बनाना हो इसको गर्म पानी के साथ अच्छे से धोना चाहिए। तब तक बैटर तैयारी करते हैं। बाउल में एक कप बेसन डालिए, उसमें दो चम्मच चावल का आटा डालिए, आधा चम्मच नमक और थोड़ा सा हल्दी, एक चम्मच रेड चिल्ली पाउडर, थोड़ा सा चाट मसाला, एक चम्मच धनिया पाउडर, थोड़ा सा अजवाइन, पिंच गरम मसाला और पिंच बेकिंग सोडा भी डाल के इसको सब अच्छे से मिक्स करना है। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के बैटर को गाढ़ा रखना है। मिर्ची आलू भज्जी के लिए कैसे बैटर रखते हैं वैसे रखना है। बैटर को ज़्यादा लूज़ नहीं करना है, अगर ज़्यादा लूज़ रहेगा गोभी को चिपकेगा नहीं। आप देख सकते हैं जैसे मैंने गोभी को डिप करके आपको दिखा रही हूँ, ऐसा होना है। इस तरह गोभी को कहीं होल नहीं होना चाहिए, सारा बेसन से कवर करना है। तेल अच्छे से गर्म होने दीजिए। गर्म होने के बाद जो डिप किया है उसको एक एक गोभी को तेल में डाल के डीप फ्राई करना है। इस पकौड़ी को ज़्यादा देर फ्राई नहीं करना है, इसको थोड़ा कच्चापन रहेगा उसी टाइम निकाल के रखना है। इस गोभी पकौड़े को 70% तक फ्राई करना है। गैस का फ्लेम मीडियम में ही रख लीजिए। इसको इस तरह कच्चा कच्चा ही रहना है। आप देख सकते हैं इस तरह कलर आने के बाद तुरंत निकाल के एक प्लेट में रखना है। इस तरह आप एक बार सारा पकौड़ी बना के रखेंगी तो जब आपको खाने का मन लगेगा तब आप तुरंत गरम-गरम इसको दोबारा बना सकते हैं। अब इस पकौड़ी को एक प्लेट में ले लीजिए। अब इसके ऊपर छोटा सा ढक्कन से दबाइए। आप देख सकते हैं इसी तरह सारा गोभी को दबा के रखना है। इसलिए पहले ही पकौड़ी को ज़्यादा लाल नहीं करना है, आधा ही फ्राई करना है, आधा बाद में करना है। अब इस पकौड़े को डीप फ्राई करने के लिए इस बार तेल को अच्छे से गर्म करना है, क्योंकि जैसे हमने कप पकौड़ी उसमें डालेंगी तेल ठंडा हो जाएगा, इसलिए पहले ही तेल को अच्छे से गर्म आने दीजिए। अब इस सारा पकौड़ी को फिर से तेल में डालिए। दोबारा पकौड़ी फ्राई करते वक्त गैस का फ्लेम हाई में ही रहना है। अगर गैस का फ्लेम धीमे हो जाएगा तो तेल ठंडा हो जाएगा, तब पकौड़ी अच्छा नहीं बनेगा।
पकौड़ी डालने के बाद तुरंत चम्मच से मिक्स नहीं करना है। एक दो मिनट के बाद दूसरी तरफ़ पलटना है। तभी गैस का फ्लेम हाई या मीडियम में ही रहना है। आप देख सकते हैं इतना बढ़िया कलर आया है और इतना क्रिस्पी लग रहा है। इसी तरह कलर आने तक पकौड़े को डीप फ्राई करके निकालना है। आप भी इस ठंडियों में इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कर लीजिए, आपको बहुत पसंद आएगा। इसको आप चाय के साथ ऐसे भी खा सकते हैं, लेकिन अगर आप स्पाइसी खाना बहुत पसंद करते हैं तो आप green chutney के साथ खाइए और बच्चे को टमाटर सॉस के साथ दे दीजिए, बहुत पसंद से खाएगा। ऊपर से क्रिस्पी, अंदर से सॉफ्ट, बिल्कुल बाज़ार जैसे ही supercrispy पकौड़ी रेडी हो गया। आप भी इस रेसिपी को एक बार ज़रूर बना के देखिए और कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए। और टेस्टी इजी रेसिपीज़ देखने के लिए जल्दी से जल्दी मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बगल में बेल बटन क्लिक करना मत भूलिए। फिर मिलते हैं एक टेस्टी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय फ्रेंड्स, धन्यवाद।